नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल गोपाल स्टडी पॉइंट में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के प्रैक्टिस सेट थ्री का। दोस्तों इससे पहले हमने दो प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं और यदि आपने उन प्रैक्टिस सेट को नहीं देखा है तो आप दोस्तों अपने स्क्रीन को टच करके टॉप राइट कॉर्नर पर एक आई का बटन दिखाई देगा। दोस्तों वहां पर आप टच करके उन दोनों प्रैक्टिस सेट को आप देख सकते हैं। और दोस्तों वहीं पर मैंने बाल विकास एवं पेडागोजी से रिलेटेड सभी वीडियो को डाला हुआ है और साथ के साथ हिंदी और साइंस और मैथमेटिक्स और इन्वायरमेंटल स्टडी की भी वीडियो आपको वहां पर मिल जाएगी। दोस्तों इस चैनल पर कंप्लीट प्रैक्टिस सेट और कंप्लीट स्टडी मटेरियल डाला हुआ है, आप अपनी बेहतर तैयारी के लिए इस चैनल से जुड़ सकते हैं। दोस्तों अभी तक यदि आप इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप सब्सक्राइब के लाल बटन को प्रेस कीजिए और साथ के साथ एक घंटे का निशान आएगा उसको भी प्रेस कीजिए, सो that आपको डेली वीडियो के अपडेट्स मिलते रहें सबसे पहले बिना किसी सर्च के। और दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप पर शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम। जैसा कि क्वेश्चन नंबर वन दिया है, जब शिक्षक कक्षा के अन्य शिक्षार्थियों के साथ समूह गतिविधि में नेत्रहीन शिक्षार्थी को भी शामिल करता है तो वह तो वह क्या कर रहा होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, और डी में हमें दिया है वह समावेशी शिक्षा की भावना के अनुसार कार्य कर रहा है। तो दोस्तों जैसा कि समावेशी कक्षा में सभी शिक्षार्थियों के साथ समान व्यवहार किया जाता है, अधिगम अक्षमता या कठिनाइयों के आधार पर शिक्षार्थियों के बीच कोई भेदभाव नहीं होता है। शिक्षक द्वारा कक्षा के अन्य शिक्षार्थियों के साथ समूह गतिविधियों में नेत्रहीन शिक्षार्थियों को भी सम्मिलित करना समावेशी शिक्षा को दर्शाता है। समावेशी शिक्षा का अर्थ ही है कि सामान्य और विशिष्ट दोनों प्रकार के छात्रों को एक साथ शिक्षा प्रदान करना। तो चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है कोलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में बच्चे चिंतन करते हैं, किस ढंग से या किस उम्र में या किस निर्देशों के अनुसार करते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, और ऑप्शन नंबर सी में दिया है संदर्भ के अनुसार।
तो कोलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में बच्चे चिंतन करते हैं संदर्भ के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बच्चों द्वारा की जाने वाली त्रुटियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सी सही स्थिति है? कौन सी सही स्थिति है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर पढ़ देता हूँ। ये है right answer option number D, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है त्रुटियों के तत्काल सुधार के परिणाम स्वरूप सकारात्मक पुनर्बलन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिश्रित आयु वर्ग के छात्रों की कक्षा से व्यवहार रखने वाले शिक्षक के लिए खाली स्थान दिया है का ज्ञान सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। किस चीज़ का ज्ञान सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो इसका right answer option number B है, और ऑप्शन नंबर बी में दिया है विकासात्मक अवस्था। विकासात्मक अवस्था का जो ज्ञान है वो सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर फोर का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सबसे अधिक और जटिल समाजीकरण होता है किस अवस्था के दौरान होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, और ऑप्शन नंबर बी में दिया है किशोर अवस्था के दौरान। दोस्तों किशोर अवस्था पर बहुत ही घुमा घुमा कर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, और इस अवस्था, ये जितनी भी अवस्थाएँ हैं, बाल अवस्थाएँ, आपकी शैशव अवस्था और और किशोर अवस्था, ये तीनों अवस्थाओं को आपको अच्छी तरह से पढ़ लेना है क्योंकि इनके ऊपर अवश्य ही क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संज्ञानात्मक प्रशिक्षुता और शैक्षिक संवाद क्या करते हैं? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, और ए में दिया है हमें अधिगम की सामाजिक गतिविधि के रूप में ग्रहण करते हैं। जो संज्ञानात्मक प्रशिक्षुता और शैक्षिक संवाद है वो अधिगम की सामाजिक गतिविधि के रूप में ग्रहण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से सुमेलित है? हमें मैचिंग करना है। एक साइड में विकास दिया है और दूसरे साइड में उनका जो पर्यावरण से संबंधित है या परिपक्वता के संबंधित है वो दिया है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, इसको मैचिंग करना है सेवन को। तो सेवन का जो राइट आंसर है वो है सी, और सेवन में सी क्या है? पर्यावरण से संबंधित है, जो कि सामाजिक विकास जो होता है वो पर्यावरण से संबंधित है। तो ये जो सही मैचिंग है वो है option number C. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में पोलियो से तीन बच्चे प्रभावित हैं, खेल के कालांश में उन्हें क्या करना चाहिए? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, और बी में दिया है अन्य बच्चों के साथ उचित खेल में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। तो दोस्तों जैसा कि विकलांग छात्रों को अन्य बच्चों के साथ उचित खेलों में भाग लेने के लिए उनके शिक्षकों और साथियों द्वारा प्रेरित और प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। यदि किसी शिक्षक के पास कुछ खाली समय हो तो उसे शिक्षार्थियों के साथ खेलकूद में भाग लेना चाहिए, या इससे शिक्षक और छात्र के बीच में सकारात्मक संबंध स्थापित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इस बात पर अधिक वाद विवाद होता है कि क्या लड़कों और लड़कियों में उनकी आनुवंशिक घटकों के कारण क्षमताओं का विशिष्ट समूह होता है। इस संदर्भ में निम्नलिखित में से आप किसके साथ हैं? चार ऑप्शन दिए हैं। तो दोस्तों मैं राइट आंसर पढ़ता हूं, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। और ऑप्शन नंबर ए में दिया है लड़कियों को देखभाल करने के लिए सामाजिक रूप से तैयार किया जाता है, जबकि लड़कों को रोने जैसी भावनाएं दिखाने में हतोत्साहित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यवहारगत समस्याओं को रोकथाम करने में निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक प्रभावशाल प्रभावशील है? कौन सा सर्वाधिक प्रभावशील है? एक रीजन दिया है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, और बी में दिया है संघर्ष से निपटने के लिए बच्चे को आक्रामक रहित तरीके प्रदान करना। तो जैसा कि आक्रामक रहित तरीके प्रदान कर व्यवहारगत समस्या का निवारण करना अधिक प्रभावी होता है और शिक्षक को इस प्रकार के बच्चों के साथ व्यवहार करने के लिए उदार, सहायक और मुखर शैली का अनुसरण करना चाहिए। बच्चों को समझना चाहिए कि आक्रामकता की तुलना में समस्या का समाधान करने के लिए चर्चा परिचर चर्चा, समझौता तथा समायोजन बेहतर उपकरण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पियाजे के अनुसार विकास के पहले चरण, विकास के पहले चरण मतलब जन्म से लेकर लगभग दो वर्ष की उम्र तक के दौरान सबसे अच्छे तरीके सीखता है। तो जो बच्चा होता है वो जन्म से लेकर दो वर्ष की उम्र तक जो सबसे अच्छे तरीके सीखता है वह क्या होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वह ऑप्शन नंबर वन है। तो ऑप्शन नंबर वन है इंद्रियों का उपयोग करके। जो भी अच्छे तरीके सीखता है वह अपनी इंद्रियों का उपयोग करके सीखता है, जो भी अच्छे तरीके सीखे जाते हैं बच्चे के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अवस्था में बच्चा वस्तु स्थाप स्थायित्व का प्रदर्शन करता है? तो चार अवस्थाएं दी हैं दोस्तों, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, और ऑप्शन नंबर बी में दिया है ज्ञानेंद्रिय अवस्था में। तो ज्ञानेंद्रिय अवस्था में जो बच्चा होता है वो वस्तु स्थायित्व का प्रदर्शन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिगम अक्षमताएं हैं। अधिगम की अक्षमताएं कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है, और सी में दिया है औसत या औसत से ऊपर अधिक बुद्धि लब्धि आईक्यू वाले बच्चों में भी मौजूद है। जो अधिगम की अक्षमताएं होती है वो औसत बच्चों में भी और औसत से ऊपर अधिक बुद्धि लब्धि वाले बच्चों में भी में भी मौजूद होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
वाइगोत्स्की और पियाजे के दृष्टिकोण के बीच प्रमुख अंतर संबंधित है। क्या दोनों के बीच में अंतर है? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी है और सी में दिया है भाषा और विचार के विषय में उनके विचारों से। जो भाषा और विचार के विषय में उनके विचारों से वाइगोत्स्की और पियाजे के दृष्टिकोण के बीच मुख्य जो अंतर है संबंधित है। तो जैसा कि वाइगोत्स्की और पियाजे ने दोनों ने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत विकसित किया था और लेकिन भाषा के विचार के बारे में उनके विचार एक दूसरे से काफ़ी अलग थे, डिफरेंट थे। वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा के आत्मसातीकरण से संज्ञानात्मक विकास होता है और जबकि पियाजे के अनुसार जो होता है वो भाषा अपने विकास के लिए विचारों पर निर्भर करती है। तो दोनों में दोस्तों यही अंतर है। पहला अंतर जो वाइगोत्स्की था वो भाषा के आत्मसातीकरण से संज्ञानात्मक विकास होता है, जबकि पियाजे ने कहा था कि भाषा का जो विकास है वो विचारों पर निर्भर करता है। तो दोनों में हमें ये डिफरेंस डिफरेंस याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिक्रिया का विलोप होना किसके बाद अधिक कठिन हो जाता है? तो किसके बाद अधिक कठिन हो जाता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर वन है और वन में दिया है आंशिक पुनर्बलन। आंशिक पुनर्बलन के बाद कठिन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब बच्चा अवधारणाओं को विकसित करने के लिए शिक्षक से सहायता लेता है तो इसे कहा जाता है, इसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, इसको बोला जाता है इसके फोल्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवनटीन, आर टी ई शिक्षा का अधिकार अधिनियम टी आर जी दो हज़ार नौ के कार्यान्वयन के बाद कक्षाएं, तो कक्षाएं में क्या परिवर्तन हुआ? तो सेवनटीन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, और ऑप्शन ए में दिया है दोस्तों आयु के अनुसार अधिक समजातीय है। जो आयु के अनुसार अधिक समजातीय है तो इसको हम इस तरह से समझा सकते हैं दोस्तों कि जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम आर टी ई चार अगस्त 2009 को भारत की संसद द्वारा पास किया गया था, उसमें 6 से 14 वर्ष की आयु समूह के बच्चों के लिए मुफ्त व अनिवार्य शिक्षा के कारण इस अधिनियम के कार्यान्वयन से कक्षाएं आयु के अनुसार अधिक समजातीय हो गई थी या हो गई है। तो दोस्तों इस तरह से इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी हमें प्राप्त हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसने कहा था विकास निश्चित निषेचित डिंब से परिपक्व अवस्था तक शामिल प्रक्रियाओं के जटिल समूह को संदर्भित करता है? तो दोस्तों मनोवैज्ञानिक का नाम बताना है और इसका जो मैं राइट आंसर बताता हूँ ये है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, और ऑप्शन नंबर बी में दिया है जैरसिल्ड और दिया है टेलकोड और सांवरी। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस प्रैक्टिस सेट को पूरा अटेम्प्ट कीजिए और एक एक क्वेश्चन को खुद स्वयं से अटेम्प्ट करो और खुद से हल करो। और दोस्तों साथ के साथ अपने स्कोर का भी पता करते चलें और अपनी तैयारी को जांचें कि आपकी तैयारी किस लेवल तक पहुँची है। दोस्तों यदि 30 में से आपके अबाउट 20 या 25 नंबर आते हैं तो आपकी तैयारी अच्छे लेवल में है। तो उम्मीद करता हूं कि, कि आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखेंगे और अपने स्कोर को भी पता करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। छोटे बच्चे स्कूल में अपने शिक्षकों द्वारा निर्धारित आचार संहिता का पालन करते हैं। इन बच्चों द्वारा नैतिक विकास के किस स्तर का अनुसरण किया जाता है? तो दोस्तों इसमें चार स्तर दिए हैं, तो इसमें जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, और बी में दिया है पूर्व पारंपरिक स्तर का। जो पूर्व पारंपरिक स्तर है उस, उसका पालन करते हैं बच्चे, अनुसरण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दक्षता अभिविन्यास को प्रोत्साहित किया जा सकता है। तो किस तरह से दक्षता अभिविन्यास को प्रोत्साहित किया जा सकता है? तो 20 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, और ए में दिया है छात्रों के व्यक्तिगत प्रयासों पर ध्यान केंद्रित करने से। जो छात्रों के व्यक्तिगत प्रयास हैं उन पर यदि ध्यान केंद्रित किया जाए तो उनकी दक्षता अभिविन्यास को प्रोत्साहित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो हमें केवल गलत कथन का ही सिलेक्शन करना है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, और ऑप्शन नंबर डी में दिया है, डी में दिया है जेड पी डी का पूरा नाम। जेड पी डी का अर्थ शीघ्र विकास का क्षेत्र है। तो जो जेड पी डी का अर्थ है वो शीघ्र विकास का क्षेत्र है, ये कथन गलत है। जबकि दोस्तों जेड पी डी का जो पूरा नाम संभावित विकास का क्षेत्र अर्थात जोनल ऑफ प्रॉक्सिमल डिपार्टमेंट होता है। क्या होता है दोस्तों? जोनल ऑफ प्रॉक्सिमल डिपार्टमेंट। यह बच्चे के विकास के वर्तमान और संभावित स्तर के बीच का अंतर है। तो इस तरह से जेड पी डी की फुल फॉर्म भी कभी-कभी पूछ ली जाती है। एक बार और बता देता हूँ, zonal of proximal department. Next question देखते हैं। योग्यता पर आधारित छात्रों के समूहीकरण को क्या कहा जाता है या इससे क्या रिलेशन है योग्यता पर आधारित छात्रों के समूहीकरण को? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, और ऑप्शन नंबर ए में दिया है हतोत्साहित किया जाना चाहिए क्योंकि यह संदेश देता है कि क्षमता प्रयास से अधिक मूल्यवान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यक्ति यह कारण देते हुए सरकार को सरकार को कर नहीं देता कि वह भ्रष्ट सरकार का समर्थन नहीं कर सकता, या नैतिक विकास के किस स्तर का अनुसरण किया जा रहा है। यदि कोई व्यक्ति सरकार को टैक्स नहीं देता है तो उसके किस नैतिक विकास का अनुसरण किया जा रहा है। 23 का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, और सी में दिया है दोस्तों उत्तर पारंपरिक स्तर, तो उत्तर पारंपरिक स्तर का अनुसरण कर रहा है। तो दोस्तों उत्तर पारंपरिक स्तर पर लोग अपने व्यक्तिगत मान्यताओं और विचारों पर ध्यान केंद्रित करते हैं, जैसा कि उस व्यक्ति ने इस मामले में किया। वो खुद पे खुद अपने ही ध्यान, अपने ही विचारों पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, वो सरकार के द्वारा किए गए कार्य को नज़रअंदाज कर रहा है। तो इस तरह से उत्तर पारंपरिक स्तर इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अभिप्रेरणा के सिद्धांतों के अनुसार शिक्षक अधिगम में वृद्धि कर सकता है। किस तरह से अभिप्रेरणा के सिद्धांतों के अनुसार जो शिक्षक है वो अधिगम में वृद्धि कर सकता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, और सी में दिया है छात्रों के, छात्रों से वास्तविक अपेक्षाएं, अपेक्षाएं रखकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कहा था सभी बच्चे अपने बौद्धिक विकास में विशिष्ट चरणों की श्रृंखला से होकर गुजरते हैं? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। तो 25 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, और ऑप्शन नंबर सी में दिया है पियाजे। जीन पियाजे ने कहा था कि सभी बच्चे अपनी बौद्धिक विकास में विशिष्ट चरणों की श्रृंखला से होकर गुजरते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टार्टिंग में ही ब्लैंक दिया है, स्तर पर बच्चा मूलतः उम्र और लिंग जैसी अपनी शारीरिक स्थिति का वर्णन करने में सक्षम होता है। किस स्तर पर जो बच्चा होता है वो अपनी मूल या उम्र और लिंग जैसी अपनी शारीरिक स्थिति का वर्णन करने में सक्षम होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, और ए में दिया है विद्यालय पूर्व। विद्यालय पूर्व ही बच्चा अपनी जो उम्र है, अपना लिंग है और अपनी शारीरिक स्थिति के विषय में बताने के लिए सक्षम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक शिक्षक अपनी कक्षा को शैक्षिक यात्रा पर ले जाता है। तो दोस्तों इसके विषय में क्या हमें पता लगता है इस स्टेटमेंट से? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, और ऑप्शन नंबर बी में दिया है बच्चों को प्रत्यक्ष अवलोकन का अवसर प्रदान करने के लिए। कोई भी चीज़ यदि आपको शैक्षिक यात्रा पर ले जाया जाता है तो वहाँ पर आपको प्रत्यक्ष चीज़ दिखाई जाती है और जिससे आपकी नॉलेज बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समस्या समाधान का ऐसे विद्यालयों में सफल होने की अधिक संभावना है जहाँ, जहाँ क्या होना चाहिए? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए, और ए में दिया है लचीला पाठ्यक्रम मौजूद है। तो दोस्तों जैसा कि स्कूली पाठ्यक्रम की कठोरता को कम करने की आवश्यकता है और इससे अनिवार्य विषय के साथ शिक्षण की गुणवत्ता, प्रभाव और परिणाम पर भी ध्यान रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
शिक्षार्थियों ने कुछ, जो कुछ पहले सीखा है उसकी पुनरावृत्ति या याद करने में सहायता करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि, क्योंकि जो इसका जो राइट आंसर हो सकता है वो है दोस्तों, करेक्ट आंसर जो है इसका वो है ऑप्शन नंबर बी, और बी में दिया है दोस्तों नई, नई जानकारी को पूर्व ज्ञान से जोड़ना सीखने को समर्थ बनाता है। तो जो दोस्तों शिक्षार्थियों ने जो कुछ पहले सीखा है उसकी पुनरावृत्ति या याद करने में जो सहायता करना महत्वपूर्ण होता है वह होता है नई जानकारी को पूर्व ज्ञान से जोड़ना और सीखने को समर्थ बनाना। Next question and the last question of this video, एक शिक्षिका अपने शिक्षण में दृश्य श्रव्य सहायक सामग्रियों और शारीरिक गतिविधियों का उपयोग करती है क्योंकि वह, क्योंकि वह क्या सिखाना चाहती है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, और ऑप्शन नंबर बी में दिया है।